नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
सुखाड़ योजना का लाभ लेने वाले किसान पैक्स में नहीं बेच सकेंगे धान। मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना का लाभ उठाने वाले कृषक अगर पैक्स यानी धान अधिप्राप्ति केंद्र पर धान बेचते हैं तो उन पर कार्रवाई होगी। साथ ही वे दोहरा लाभ नहीं उठा सकेंगे। इसके लिए कसमार सीओ प्रदीप कुमार शुक्ला ने पैक्स संचालकों को दिशा निर्देश जारी कर दोहरा लाभ उठाने की कोशिश करने वाले कृषकों पर नजर रखने को कहा। सीओ ने कहा है कि खरीफ विपणन मौसम वर्ष 2022-23 में 15 दिसंबर 2022 से धान अधिप्राप्ति का कार्य चल रहा है। किसानों को धान बिक्री की राशि पीएफएमएस के माध्यम से उनके बैंक खाते में भेजी जा रही है। यह निर्देश दिया गया है कि पैक्स के माध्यम से धान बिक्री करने वाले किसानों की राशि भुगतान से पूर्व इस बात की निगरानी नितांत आवश्यक है कि संबंधित किसान कहीं सुखाड़ प्रभावित राशि का लाभ तो प्राप्त नहीं कर रहा है। धान बिक्री का भुगतान संबंधी प्रतिवेदन पर उल्लेख करते हुए अनुशंसा करने को कहा गया कि संबंधित किसान सुखाड़ योजना से आच्छादित नहीं है। पलामू के मनातू में नक्सलियों और सीआरपीएफ के बीच मुठभेड़। नक्सल प्रभावित मनातू थाना क्षेत्र के मिटार पिकेट के नजदीक बिसराव जंगल में गुरुवार सुबह सीआरपीएफ और टीएसपीसी उग्रवादियों के बीच मुठभेड़ हो गई। दोनों ओर से करीब 150 राउंड से ज्यादा गोलियां फायरिंग हुई है। पुलिस की ताबड़तोड़ फायरिंग देखकर नक्सली मौके से भाग गए। मिटार पिकेट चतरा जिले की सीमा से नजदीक है। सीआरपीएफ को गुरुवार सुबह करीब छह बजे टीएसपीसी के उग्रवादियों के मूवमेंट की जानकारी मिली, जिसके बाद सीआरपीएफ की 134वीं बटालियन ने पुलिस के साथ मिलकर सर्च अभियान शुरू किया। इस दौरान सीआरपीएफ और नक्सलियों में मुठभेड़ हो गई। दोनों ओर से जमकर फायरिंग हुई है। गोड्डा के तालझारी में पुलिस और ग्रामीणों के बीच हिंसक झड़प। गोड्डा जिले के महगामा अनुमंडल अंतर्गत ललमटिया क्षेत्र के तालझारी गांव में गुरुवार को पुलिस प्रशासन और ग्रामीणों के बीच हिंसक झड़प हो गई, जिसके बाद पुलिस ने ग्रामीणों पर लाठीचार्ज किया। वहीं भीड़ को तितर बितर करने के लिए हवाई फायरिंग भी की गई। तालझारी मौजा में कोयला खनन के लिए अधिग्रहित जमीन के सीमांकन का ग्रामीणों विरोध कर रहे हैं, जिस पर पुलिस ने कड़ी कार्रवाई की है। बुधवार को पुलिस प्रशासन ने संयम से काम किया, लेकिन गुरुवार को प्रशासन ने कड़े तेवर दिखाए। डीसी जीशान कमर और एसपी नाथू सिंह मीना भी घटनास्थल पर कैंप कर रहे हैं। ग्रामीणों की ओर से तीर धनुष से पुलिस टीम पर हमला किया गया है। एसडीपीओ शिवशंकर तिवारी के घायल होने की सूचना है। साहेबगंज की प्रीति ने पचास हजार एक सौ इक्यासी बार राम लिख बनाई भगवान की पेंटिंग, बना दिया वर्ल्ड रिकॉर्ड। Jharkhand के साहेबगंज की रहने वाली प्रीति ने दिव्यांग है, लेकिन समाज द्वारा समझी जाने वाली इस कमजोरी को नज़रअंदाज करते हुए प्रीति ने अपनी कला को अपनी ताकत बनाया और अपना नाम वर्ल्ड ग्रेटेस्ट रिकॉर्ड में दर्ज करा लिया है। प्रीति ने राम नाम उकेर कर भगवान श्री राम और सीता जी की खूबसूरत पेंटिंग बनाई है। प्रीति ने इसे तैयार करने में पेंटिंग ब्रश या कलर का इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि अलग अलग रंग के पेन का इस्तेमाल कर पचास हज़ार एक सौ इक्यासी बार राम का नाम लिखकर ये पेंटिंग तैयार की है। प्रीति को सर्टिफिकेट और मेडल देकर सम्मानित किया गया। बता दें, प्रीति बीएचयू में फाइनल आर्ट फैकल्टी में अंतिम वर्ष की छात्रा है। आदमखोर तेंदुए को मारने का आदेश। Jharkhand वन विभाग ने आदमखोर तेंदुए को मारने का आदेश दिया है। तेंदुए को बेहोश करने या पिंजरे में बंद करने का काफ़ी प्रयास किया गया, लेकिन अपेक्षित सफलता अब तक नहीं मिली है। लिहाजा वन विभाग ने आदमखोर तेंदुए को मारने का आदेश जारी किया है। आपको बता दें कि तेंदुए ने चार बच्चों की जान ले ली है, लोग दहशत में हैं। आदमखोर तेंदुए से निपटने के लिए हैदराबाद के प्रसिद्ध शिकारी नवाब शपथ अली खान को बुलाया गया है। वे उसे काबू करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्हें कोई खास कामयाबी नहीं मिल सकी है। Jharkhand का मौसम होगा साफ। Jharkhand में 23 जनवरी से मौसम का मिजाज बदलेगा। मौसम विभाग की माने तो 22 जनवरी तक स्थिति ऐसी ही रहेगी। वहीं 23 जनवरी से आकाश साफ होगा। 20 व 21 जनवरी को राज्य में कहीं कहीं सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छा सकते हैं एवं मौसम शुष्क रहेगा। 22 जनवरी को राज्य के उत्तरी एवं निकटवर्ती मध्य भागों में सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छा सकते हैं। शेष भागों में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा, मौसम शुष्क रहेगा। तेईस एवं चौबीस को सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा, मौसम शुष्क रहेगा। Jharkhand के सरकारी स्कूल में दाखिला लेने वालों की संख्या बढ़ी। Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्रों में सरकारी विद्यालयों में बच्चों का नामांकन बढ़ा है। ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालयों में आठवीं कक्षा तक में नामांकन कुल बच्चों में तिरासी पॉइंट तीन फीसदी सरकारी विद्यालयों में पढ़ते हैं। असर 2022 की रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण इलाकों में निजी विद्यालयों में मात्र चौदह पॉइंट छः फीसदी बच्चे ही पढ़ते हैं। Annual state of education report बुधवार को जारी की गई। इसके अनुसार वर्ष 2018 में राज्य के सरकारी विद्यालयों में नामांकित बच्चों की संख्या अठहत्तर फीसदी थी। इस दौरान सरकारी स्कूल में नामांकन लेने वाले बच्चों की संख्या में पाँच फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। पारसनाथ मरांग बुरु था है और रहेगा cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि स्थानीय लोगों को रोजगार देने को लेकर राज्य सरकार गंभीर है। विभिन्न उद्योगों और कारखानों में पचहत्तर फीसदी नौकरी स्थानीय लोगों को मिलनी है। सरकार सर्वे के माध्यम से यह पता लगाएगी कि यह मिल रहा है या नहीं, इसकी प्रक्रिया शुरू की गई है कि नहीं। उन्होंने कहा है कि विभिन्न औद्योगिक इकाइयों या फैक्ट्री में कितने स्थानीय लोग हैं, इसका रिकॉर्ड बनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि पारसनाथ मरांग बुरु था है और रहेगा। पारसनाथ मामले में विपक्षी जहर घोलने का काम कर रहे हैं, उनके षड्यंत्र से सावधान रहने की जरूरत है। उक्त बातें उन्होंने बुधवार को झंडा मैदान में आयोजित खतियानी जोहार यात्रा के दौरान कही है। बता दें, 50 मिनट के लंबे भाषण में श्री सोरेन ने भाजपा और केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा है।
देवघर एम्स में अब कैंसर व हृदय रोग की दवाइयाँ होगी उपलब्ध। एम्स के अमृत फार्मेसी में अब कई जीवन रक्षक के साथ साथ कई गंभीर रोगों की दवाइयाँ उपलब्ध हो गई है। अमृत फार्मेसी में कैंसर व हृदय रोग की दवाइयाँ आ गई है। एम्स में एक कैंसर व एक हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर की नियुक्ति के बाद इन दोनों बीमारियों की रोगियों की संख्या बढ़ गई है। एम्स प्रबंधन की अनुशंसा के बाद कैंसर व हृदय रोग से जुड़ी दवाइयों की बड़ी खेप अमृत फार्मेसी में मंगवाई गई है। इसके साथ ही देवघर एम्स के अस्पताल में अलग अलग रोग के नियमित तौर पर मरीजों की भर्ती होने से भी दवाइयाँ व सर्जिकल आइटम की खपत बढ़ गई है। इसके लिए अमृत फार्मेसी में दवाइयों का स्टॉक बढ़ा दिया गया है। देवघर एम्स सदर अस्पताल और गोड्डा में मिलेगी एक रुपये में सैनिटरी पैड। प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के तहत देवघर एम्स समेत देवघर सदर अस्पताल व गोड्डा सदर अस्पताल सैनिटरी पैड की वेंडिंग मशीन लगाई जाएगी। महिलाओं को एक रुपये में सैनिटरी पैड मिलेगी। एक रुपये का सिक्का डालने में सैनिटरी पैड उपलब्ध होगा। बता दें, एक माह के अंदर यह सुविधा एम्स समेत देवघर व गोड्डा अस्पताल में मिलनी शुरू हो जाएगी। गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया का आभार प्रकट करते हुए बताया है कि बाजार में सैनिटरी पैड की कीमत अधिक रहने के आज भी कई जगह महिला व युवती इसे नहीं खरीद पाती है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने इन तीनों जगहों पर प्राथमिकता के आधार पर सैनिटरी पैड की वेंडिंग मशीन लगाने का निर्णय लिया है। धनबाद के कतरास मोड़ पर गोलीबारी, कई घायल। धनबाद के झरिया कतरास मोड़ पर गोलीबारी और बमबारी का मामला सामने आया है। दरअसल सिंह मेंशन और रघुकुल समर्थकों ने जमकर गोलीबारी और बमबारी की है। इसमें कई लोग घायल हो गए हैं, जिसके बाद सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया और इलाज किया गया। रघुकुल समर्थक राम बाबू प्रसाद के घर पर गोलीबारी चला है। सिंह मेंशन के समर्थक धनंजय यादव पर आरोप लगा है। कतरास मोड़ के पास स्थित जनता मजदूर संघ रागिनी सिंह के कार्यालय में दूसरे पक्ष शरण लेने पहुँचे और मदद की मांग की। cm Hemant के जमशेदपुर में खतियानी जोहार में 1700 बाइक होंगी शामिल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के जमशेदपुर में 30 से 31 जनवरी को प्रस्तावित कार्यक्रम और खतियानी जोहार यात्रा को लेकर रूट व कार्यक्रम तय किया गया है। सीताराम डेरा आदिवासी हॉल में झामुमो जिला अध्यक्ष सह घाटशिला विधायक रामदास सोरेन की अध्यक्षता में बुधवार को हुए बैठक में जिले के चारों विधायकों और पार्टी के वरीय नेताओं व कार्यकर्ताओं को अलग अलग जिम्मेदारी दी गई। जानकारी के अनुसार जिले के अलग अलग प्रखंडों से कुल 80 बसों से कार्यकर्ता शहर आएंगे। इसे सफल बनाने के लिए 20 होर्डिंग लगाई जाएगी। शहर के अलग अलग क्षेत्रों से कुल 1700 मोटरसाइकिल की अलग अलग टीम खतियानी जोहार यात्रा में शामिल होगी।
कक्षा छः से आठवीं तक के 50 प्रतिशत बच्चे भाग देना नहीं जानते। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा annual state of education report बुधवार को जारी कर दिया गया है। इस रिपोर्ट में धनबाद के ग्रामीण क्षेत्र के सरकारी स्कूलों का भी जिक्र है। रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में छठी से आठवीं कक्षा के सैंतालीस पॉइंट छः प्रतिशत बच्चे मामूली भाग देना नहीं जानते, जबकि छठी से आठवीं के अट्ठाईस पॉइंट दो प्रतिशत बच्चे दूसरी कक्षा के पाठ्य पुस्तक पढ़ नहीं पाते हैं। रिपोर्ट में कई आंकड़े चौंकाने वाले हैं। बता दें, जिले के ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले छः से चौदह वर्ष के इक्यासी पॉइंट चार प्रतिशत बच्चे सरकारी स्कूल पढ़ते हैं। यह आंकड़ा राज्य के औसत से कम है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.